केम्प में जो कोच होते हैं मैंने इतना रिक्वेस्ट किया भी चीफ कोच के लिए जो कोचीज होते हैं वो खुद लड़कियों का सोशन करते हैं महीला कोचों के साथ में बुरा बिरताव करते हैं केम्प में कोचीज होते हैं लेकिन कुछ जो फ्रेडेशन के खास हैं जो खुद रह वार करते हैं महीला कोचों के साथ में जल्त वैवार करें उसकी मैंने आऎवाज उठा यह इस बार वुद्ध भी उह यहीं चीफ कोच ऐसूर्माद के लड़किया उती हैं उनके साथ में बातचीत करवाते हैं लड़कियों की सोशन करवाने के लिए ही और अध्याक्स जी ने खुद पताने कितनी लड़कियों का सोशन किया हास्ता है आप रहे हैं लोट सारों को पता है उनके पास कोई प्रूफ नहीं है कोई बोल नहीं पाता है यह रहे हैं जो हमारे women's camp में उन में से कुछ-कोची सभी नहीं है, मैलाओं के साथ भी और लड़कियों के साथ भी और वहीं लड़कियों से बात करवाते हैं, और फिर देक्स जी उनके साथ में सोचन करते हैं, और पता नहीं हजारों तनी बोलुमें सो लड़किया, यहां पर जो लड़किया बैठी हैं, उस में से एक दो लड़की के साथ भी अगटना हुई है, यहां पर जो बैठी है, जी, तो यह आपसे पहले हट्यों नहीं आवाज उथे, आप कितने पावर्फुल लोग हैं, कितने पावर्फूल हों हैं आज मैंने बोला है मेरे को नहीं पता कल मेरी लाइफ रहेगी नहीं रहेगी विनेश माफ की जब करें कि यहां पर कुछ लड़किया बैटें क्या थुआ जी नहीं नाम नहीं लेंगे लड़किया है हम देश के लिए हम देश हमारे को उत्य नजरों से देखता हम अपने उनके नजरों में गिर्वाने के लिए वह सब चीज़े हम बताएंगे लड़कियों के नाम बता सकती हूं नेशनल केम में आज तक 10 सालों में जो देखा जो नहीं अपनी स्टोरी मेरे को बताई है बैटके सामने कि हमारे साथ ऐसे हुआ है लेकिन वह लड़कि वह मतनी सामने कि क्योंकि फैमिली बैगरांड अच्छा नहीं है क्योंकि वह इन से लड़नी सकती क्योंकि पावर्फुल नहीं है और हम आज इतनी इस इस अध्वे हैं कि हम नहीं चाहते कि मेरे कुछ खतम कर दो बगवान की दैसे मेरे पास घर है खान की हूँ हमें कि हम तो एक दो साल और कर लेंगे ठीक हम काफी सीनियर से लेकिन हमारे आगे आने वाला बविश जूटी एफाईर दर्ज होने पर क्या करें कुछ लोग बदला लेने के लिए जूटे केस में फसा देते हैं या ब्लैकमेलिंग करके धन एटने के लिए जूटे क भी नहीं होते हैं ऐसे में कोर्ट में रिलीफ मागने जाएं भी तो किस मूँ से जाएं और ऐसी कंडिशन में कोर्ट आपको रिलीफ कैसे देगा क्योंकि जूटी एफाईर दर्ज कराने वाले बड़े ही शातिर खिलाड़ी होते हैं वो इस बात को निश्चिंत करके ही आपके पास कोई सबूत नहीं हो और सारी परिस्तिती, गवा और एविडेंस आपके ही खिलाफ हो। यदि आप एड़ोकेट या लॉयर हैं और इस तरह के केस डील करते हैं तो अपने नाम, फोटोग्राफ, योगेता, लाइसेंस, अनुभव और रिजूम के साथ हमसे संपर करें plogeindexing at gmail.com हम आपका इंटर्व्यू करना चाहेंगे और आपकी contact details लोगों के साथ share करना चाहेंगे जिससे आपकी services लोगों तक बहतर तरीके से पहुंच सके और वो लोग आपसे आसानी से संपर कर सकें जिने आपकी ही expert knowledge की आफशक्ता है हमें email करें plogeindexing at gmail.com जूटी F.I.R. दर्ज होने पर क्या करें? कुछ लोग बदला लेने के लिए जूटे केस में फसा देते हैं या blackmailing करके धन एटने के लिए जूटे केस में फसा देते हैं या सामाजिक प्रतिष्ठा को नश्ट करने के एरादे से जूटी F.I.R. दर्ज करा देते हैं मुसीबत तो तब होती है जब आपके पास अपने बचाव के लिए पर्याप्त सबूत भी नहीं होते हैं तो ऐसे में कोर्ट से रिलीफ मांगने भी जाएं बिना सबूत के तो किस मूँ से जाएं? और ऐसी कंडिशन में कोर्ट आपको रिलीफ कैसे देगा? क्योंकि जूटी F.I.R. दर्ज कराने वाले बड़े ही शातिर खिलाड़ी हो सकते हैं वो इस बात को निश्चंत करके ही आपके खिलाफ केस दर्ज कराते हैं कि आपके पास कोई सबूत नहीं हो और सारी परिस्तिती, गवा और एविडेंस आपके ही खिलाफ हो यदि आप एड़ोकेट या लोयर हैं और इस तरह के केस डील करते हैं तो अपने नाम, फोटोग्राफ, योग्यता, लाइसेंस, अनुभव और रिजूम के साथ हम से संपर करें plojeindexing at gmail.com हम आपका इंटर्वू करना चाहेंगे और आपकी contact details लोगों के साथ share करना चाहेंगे जिससे आपकी services लोगों तक बहतर तरीके से पहुंच सकें और वो लोग आपसे आसानी से संपर कर सकें जिनने आपकी ही expert knowledge की आवशकता है हमें email करें plojeindexing at gmail.com ओर ओरे सकता है ओरे दगू, ओरे बाम्ने जानी से सब्सक्राएंगे यह कहाई जाइ वोल्या जंग